नमस्कार दोस्तों, आज आपको improve sej के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये देखिए improve sej है। ये sej भी एक एल डब्ल्यू आर के यानी लॉन्ग बेडेड रेल के दोनों सिरे पर लगाया जाता है। ये डबल गैप वाला sej है। इसमें दोनों तरफ 40 एम एम स्टैंडर्ड गैप रखा जाता है। ये देखिए जो बीच की गैप होती है, इसमें चार टंग रेल और चार स्टॉक रेल होती है। जो स्टॉक रेल है ये देखिए, ये बाहर की और ये अंदर की, ये दोनों स्टॉक रेल है। इस दोनों की लंबाई अलग अलग होती है। जो बाहर की तरफ स्टॉक रेल है इसकी लंबाई इकहत्तर सौ चालीस एम एम होती है और जो ये अंदर की तरफ स्टॉक रेल है इसकी लंबाई उनहत्तर सौ उनसठ सौ बीस एम एम होती है। इसमें ये टंग रेल दो प्रकार का होता है। एक की लंबाई जो होता है वो सत्तावन सौ पचास एम एम होती है और जो एल डब्ल्यू आर साइड में लगाया जाता है उस टंग रेल की जो लंबाई होता है उनहत्तर सौ पचास एम एम होता है। इसमें भी छः पी आर सी फ्लैटेड लगती है। ये देखिए तीन इस साइड में और तीन उस साइड में लगाया जाता है। इस फ्लैटेड स्लीपर को C I cast iron chair plate से बांधने के लिए ये स्क्रू का प्रयोग किया जाता है। इस स्क्रू का भी एक नंबर होता है। ये स्क्रू का जो नंबर होता है टी उनचालीस पंद्रह और इस स्क्रू का जो नंबरिंग होता है जो एंगल के साथ पी आर सी को बांधता है इसका होता है नंबरिंग टी उनचालीस ग्यारह। ये कास्ट आयरन चेयर प्लेट को ये ब्रैकेट के साथ रेल से बांधने के लिए ये नट बोल्ट का प्रयोग किया जाता है। इस नट बोल्ट का भी एक नंबर होता है जो अंदर की तरफ नट बोल्ट लगता है इसकी नंबरिंग होती है टी छब्बीस उनसठ और जो बाहर की तरफ होता है बोल्ट इसकी नंबरिंग होता है टी छब्बीस साठ। ये सी आई चेयर प्लेट का जो नंबरिंग होता है ये टंग रेल और स्टॉक रेल के पास दोनों same C I chair plate लगाया जाता है। इसकी जो नंबरिंग होता है टी उनहत्तर तेईस और जो ये सिंपल लगाई जाती है इसकी नंबर होता है आर टी इकतालीस अड़सठ। इसमें जो ये पी आर सी फ्लैटेड लगी होती है, इस दो पी आर सी के बीच के जो गैप होता है ये 600 एम एम होता है और इस पी आर सी की जो मोटाई होती है ये 300 एम एम फ्लैटेड होता है और इसकी जो फ्लैटेड होता है इसमें केंट नहीं होता है। इसमें C I cast iron chair plate लगता है उसमें केंट होता है वन इंटू ट्वेंटी का। साठ सेंटीमीटर का गैप वाला अगर ये सिंपल पीआरसी लगी हुई वाला सेक्शन है तो वहाँ पे इस दोनों सी sej के सिरे के बीच में जो पीआरसी लगती है ये पीआरसी नौ लगती है और जहाँ पैंसठ सेंटीमीटर स्पेसिंग वाला एरिया है वहाँ पे इस C P R simple PRC की संख्या आठ होती है। इस sej की टोटल लंबाई 18.56 मीटर होती है। इस पर लगने वाली टोटल पीआरसी की संख्या अगर 60 सेंटीमीटर स्पेसिंग वाला एरिया है तो 31 लगता है और पैंसठ सेंटीमीटर स्पेसिंग वाला स्लीपर का एरिया है तो वहाँ पे 28 स्लीपर लगता है। इस sej की लाइफ 200 जीएमटी होता है। ये देखिए इसमें भी ये रेफरेंस पोस्ट लगा होता है। ये reference post L W R side में टंग रेल के सामने मिडिल बोल्ट पर के सामने लगाया जाता है। इस sej पर भी स्क्रू की संख्या जो होती है 72 होती है और इस नट बोल्ट की जो संख्या होता है वो 48 होता है और ये C I cast iron chair plate की संख्या 12 होती है। अगर ये वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।